देखिए, साक्षी जोशी के तो पहुंचने से कुछ फर्क पड़ता नहीं है।
ठीक।
एक्चुअली साक्षी जोशी को रिपोर्टिंग नहीं आती है, वो बेसिकली कभी इस तरह की रिपोर्टर रही भी नहीं है। उनके पिता पत्रकार रहे हैं, जरूर जाने माने, बाकी उनका कोई ऐसा कुछ खास खास बैकग्राउंड है नहीं है।
हम्म। जी। ठीक बात।
और जो भी है अपना, वो जिस सोसाइटी में उठती बैठती हैं अपने पति के कारण या सब इन चीज़ों की वजह से, वो ज़्यादा इन सब चीज़ों में रहती हैं एक्टिव।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन अजीत अंजुम को लेकर मैंने आज एक ट्वीट किया था, आपने अगर देखा हो। अजीत अंजुम ने जो है एक, कहीं वो रुके हुए थे, मध्य प्रदेश की यात्रा पर गए हैं, तो एक वो बेवफा चाय वाला के नाम से एक दुकान कोई थी, तो वहां पर खड़े हुए हैं वो।
जी। जी।
तो मैंने उन्हें जरूर ट्वीट किया था ये कोट करते हुए कि भाई अजीत जी जो है, आप जो है कांग्रेस के समर्थन में निकल तो पड़े हैं चुनाव जिताने के लिए, लेकिन आप दो प्रयास पहले भी कर चुके हैं।
हम्म।
उत्तर प्रदेश में ये कांग्रेस को जिताने निकले थे, सपा को, सब ये तो मोदी विरोधियों को ढूंढते हैं, भाजपा विरोधियों को, तो उन्हें जिताने के लिए निकले थे, वहां आप विफल रहे।
जी।
गुजरात में तो आपने मुंह की खाई। गुजरात में तो मैंने इन्हें चैलेंज किया था ट्विटर पे कि आप क्यों नहीं जा रहे हैं गुजरात में।
हम्म। हम्म।
गुजरात में चुनाव हो जाने के, शुरू हो जाने के लगभग 10 दिन के बाद ये गए थे। यहाँ तो अभी नामांकन भी नहीं हुआ है, वो पहले ही पहुंच गए और इन्हें पता था कि गुजरात में क्या होने जा रहा है, तो निकले नहीं थे।
जी। जी।
जब मैं बार-बार इन्हें टैग करने लगा और मैंने कुछ वीडियो भी बना दिए कि अजीत अंजुम क्यों कवर कर रहे हैं, तो फिर ये गुजरात भागे थे आखिरी समय में।
जी।
और तब इन्होंने कहा था कि गुजरात में भाई बीजेपी आ रही है, चाहे कम आए सीटें से ज्यादा आए।
जी।
एक वीडियो में इन्होंने आखिर में ये भी कह दिया था अपनी इज्जत बचाने के लिए। तो जहां ये जाते हैं, जहां इनके कदम पड़ते हैं, ये राहुल गांधी की तरह ही है, ये भाजपा के लिए फायदेमंद हुआ है।
जी।
और अगर राजस्थान जाते, क्योंकि राजस्थान में देखिए इनकी आप थिंकिंग देखिए, चाइनीज मीडिया जिसे आप लोग कहते हैं, इनकी थिंकिंग देखिए, राजस्थान में क्यों नहीं गए?
जी।
राजस्थान में कहीं भी जाएंगे तो एंटी इनकम्बेंसी होगी, सरकार के खिलाफ लोग बोलेंगे।
ठीक बात।
वो इनके, वो इनकी चीज, उनके चैनल के जो प्रोफाइल है उसको सूट नहीं करता है। तो ये मध्य प्रदेश में गए हैं जहां पर शिवराज सिंह की सरकार है।
ओके।
छत्तीसगढ़ में अगर भूपेश बघेल वहां जाते तो भूपेश बघेल वो कहते देखिए जनता तो सरकार से नाराज ही मिलेगी, आप कहीं भी जाइए।
हम्म।
वो अलग बात है कि मतदान के समय जनता किसी और तरीके से माइंडसेट होता है, लेकिन आप पब्लिक में जाएंगे, आप 100 लोगों को पकड़ेंगे तो उनमें से 50 या 70 आपको सरकार के खिलाफ बोलते मिलेंगे। आप कहीं भी चले जाए, किसी भी स्टेट में चले जाइए। अगर 100 लोगों से मिले और उनमें 70 लोगों ने कहा, 10 में से अगर मैं कह दूं कि 7 लोगों ने कहा, तो उन्हीं को उन्हें दिखाना होता है, उसी की तरह।
जी।
लेकिन इनके अजीत अंजुम जैसे लोगों की जो व्यूअरशिप है उसमें भारी गिरावट आई है और हम लोगों के वीडियो के मुकाबले उन लोगों के वीडियो बहुत कम चल रहे हैं।
चार लाख अगर हमारे हमारे साढ़े चार लाख सब्सक्राइबर हैं और हमारा एक लाख कोई वीडियो चल जाता एक लाख कोई वीडियो चल जाता है तो हमारे पच्चीस परसेंट लोगों ने इसका मतलब उस वीडियो को देखा।
हाँ। हाँ, एवरेज
इन लोगों के इन चालीस चालीस लाख सब्सक्राइबर हैं, उसके बाद दो तीन लाख से आगे नहीं बढ़ रहे, यानी कि एक परसेंट, दो परसेंट, इससे ज्यादा इनकी व्यूअरशिप है ही नहीं।
एग्ज़ैक्टली।
इसका मतलब इनके सब्सक्राइबर भी खरीदे हुए हैं, फर्जी हैं। हकीकत बात है ये।
हाँ, हो सकता है।
हाँ हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं।
हो सकता है।
देखिए रियलिटी देखिए, आप चाइनीज यूट्यूबर्स की अगर बात करें, राजदीप सरदेसाई को कई साल हो गए अपना यूट्यूब चैनल बनाए, एक लाख सब्सक्राइबर नहीं हुए हैं अभी।
सही बात है।
और अब अब चुनावों के समय में वो डेली सात सात आठ आठ मिनट की वीडियो डालने लगे हैं, तब भी जो है उनका कोई वीडियो एक लाख से ऊपर नहीं पहुंचा है। ऐस इतनी आसानी से नहीं मिलती हैं सब चीजें। और जिस समय मैंने चैनल शुरू किया था उस समय किसान आंदोलन कवर कर रहे थे ये, तो वहां पे जो टूल किट थे वो लोग इनके वीडियोस को प्रमोट कर रहे थे, इसलिए व्यूज आ रहे थे।
बिल्कुल। एग्ज़ैक्टली।
ये है इनकी। नहीं, शिवराज सिंह चौहान ने कमबैक किया है। अब से चार पांच महीने पहले मैं आपको बताऊं, कुछ लोगों से मेरे संपर्क है वहां पे, सुदेश गौड़ वहां पे भास्कर के संपादक रहे हैं, वो मेरे अच्छे परिचित हैं, मेरे चैनल पर कई बार आए भी हैं वो, हालांकि थोड़ा व्यस्त रहते हैं वो, तो उनसे मेरी अक्सर बात होती रही थी।
जी। जी। हुँ।
और हमने पहले भी वीडियो बनाए थे, उस समय तो ये भी तय नहीं था कि शिवराज सिंह जो है चीफ मिनिस्टर रहेंगे या नहीं, ये मैं लगभग एक साल पहले की बात बता रहा हूँ आपको।
बिल्कुल। जी।
तो उसके बावजूद जो है बीजेपी ने उन्हें नहीं बदला, जैसे कि उम्मीद की जा रही थी कि गुजरात की तरह यहाँ पर कोई चेंज होगा, उस तरह का चेंज नहीं किया। तो मुझे लगता है कि बीजेपी ने जो जिस तरह से नेतृत्व में अपने विश्वास दिखाया और शिवराज सिंह चौहान में विश्वास दिखाया, इससे शिवराज सिंह चौहान का हौसला भी बढ़ा, उन्होंने बढ़िया काम किया और पिछले एक डेढ़ साल में निश्चित रूप से उन्होंने काफी चीजों को कवर भी किया है। ये जो लाडली बहना योजना के बारे में जो ये बच्ची बोल रही थी, ये अभी पिछले एक साल के अंदर ही इंप्लीमेंट हुई है, तो ये उनका ताजा ताजा उदाहरण है।
जी। हुँ।
बाकी और शिवराज सिंह चौहान की एक खास बात और भी है, आपको याद होगा कि जब शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर से पहले थे और नरेंद्र मोदी को पीएम कैंडिडेट बनाया गया था, तो शिवराज जी का नाम उस समय चलता था कि ये भी पीएम कैंडिडेट हो सकते हैं, क्योंकि ये भी शायद तीन बार मुख्यमंत्री उस तब तक हो चुके थे, दो या तीन बार हो चुके थे, थे और दो योजनाओं में तो लगातार थे ही पांच पांच साल से।
जी। हाँ, हाँ। जी। जी, जी।
तो उसके बाद उसके बाद इनका नाम चलाया भी गया। कुछ लोगों का कहना था कि जो सुषमा स्वराज और आडवाणी जी ये सब पुराने लोग हैं, ये शिवराज सिंह चौहान के फेवर में थे, लेकिन अरुण जेटली, रविशंकर प्रसाद, ये जो पूरी लॉबी थी ये मोदी जी के फेवर में थी। तो उसके बाद मोदी जी जब पीएम बन गए तो उसके बाद शिवराज सिंह चौहान ने उन्हें अपने लीडर के रूप में एक्सेप्ट किया और कोई कभी किसी तरह की जो कहते हैं कि एक मतभेद की स्थिति होती है, मनभेद की स्थिति होती है, ऐसी स्थिति आने नहीं दी।
हुँ। सही बात।
और मोदी जी ने भी उन्हें एक सीनियर लीडर मानते हुए उनका सम्मान किया, वो सांसद भी रहे हैं।
<clears throat> दिल्ली में रहे हैं लंबे समय तक, सांसद आवास मिला हुआ था, लंबे समय तक रहे।
जी।
हुड्डा साहब के बगल वाला बंगला उनके पास हुआ करता था। और देखिए इत्तेफाक ही था कि वो उसी साल जो है हुड्डा साहब जो है सांसद से बन गए थे वहां के मुख्यमंत्री, और उस, उसी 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 महीने शिवराज सिंह चौहान का नंबर लग गया था मध्य प्रदेश से।
बस जी।
तो दोनों पड़ोसी एक दूसरे को बधाई देने गए थे कि भाई आप भी मुख्यमंत्री बन गए, मैं भी बन गया हूँ।
हम भी मुख्यमंत्री, जी।
हाँ, तो शिवराज सिंह चौहान ने काफी चीजों को कवर किया है। और दूसरा, लोगों को खासतौर से कांग्रेस वालों को यह लग रहा था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जो अपने 20-22 विधायकों को लेकर उधर गए हैं, ये अच्छी तरह से पार्टी में जेल नहीं हो पाएंगे, मिक्सअप नहीं हो पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर तो रुतबा कांग्रेस में उनका कुछ और था, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष थे, बड़े नेता थे, राजसी घराने से थे, तो यहाँ कुछ और रुतबा था उनका।
हुँ। हुँ, बिल्कुल।
तो सबको ये लग रहा था कि यार ये राजा महाराजा आदमी है, ये कैसे भाजपा में, भाजपा में तो सारे कार्यकर्ता बराबर हैं, वहां तो सबको बराबर नजरे से देखा जाता है, वहां कोई ऐसा चक्कर है नहीं कि क्या आप वीआईपी बैकग्राउंड से हैं या किसी पॉलिटिकल फैमिली से हैं, इस तरह का कुछ होता नहीं है वहां पर।
हाँ।
लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया ने भी आपने आपको काफी बढ़िया तरीके से एकोमोडेट किया उन सारी चीजों को।
और काफ़ी
ज्योतिरादित्य सिंधिया को विधानसभा का चुनाव लड़ाया जाएगा, पता नहीं क्यों ज्योतिरादित्य सिंधिया को चुनाव क्यों नहीं लड़वाया गया, उन्हें लड़वाया जाना चाहिए था।
हाँ।
और न-, मेरा मानना है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है वो भले ही उन्हें सीएम ना बनाया जाता, लेकिन कम से कम एक मैसेज तो जाता। इस बार डिप्टी सीएम बना देते, सीएम अगर आगे कभी बना देते।
हाँ।
तो ज्योतिरादित्य सिंधिया को नहीं, एंजॉय तो कर रहे हैं, लेकिन एंजॉय तो बहुत सारे लोग कर रहे हैं।
लेकिन वो एन्जॉय कर रहे हैं ना अपना मंत्रालय।
नरेंद्र तोमर भी कृषि मंत्री हैं 3-4 साल से, एंजॉय तो बहुत सारे लोग कर रहे थे।
<laughs>
उससे पहले राज्यवर्धन राठौड़ भी कर रहे थे, लेकिन उन्हें कहा गया कि आप स्टेट की राजनीति करो।
हाँ, सही बात।
तो ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं।
हुँ।
ब-, बाबुल सुप्रियो को हटाया गया था, कहा था कि आप स्टेट में जाओ। रविशंकर प्रसाद को नहीं हटाया गया क्या?
बिल्कुल।
रविशंकर, रविशंकर प्रसाद से भी ज्यादा काबिल है क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया? आप बताइए मुझे।
और कैला
नहीं, कैलाश विजयवर्गीय को तो ये आखिरी चांस दिया गया है। वो दरअसल उन्होंने मध्य प्रदेश, वहां जो पश्चिम बंगाल में उन्होंने रायता फैलाया था काफी, और लोगों का मानना है कि उससे बीजेपी का नुकसान हुआ था कि उन्होंने टीएमसी के नेताओं को ज्यादा टिकट दिलवाए थे।
बंगाल में। हुँ। जी।
और हालांकि मेरा मानना है कि उसमें अमित शाह की मर्जी के बिना कुछ भी नहीं हुआ था, और कैलाश विजयवर्गीय इतनी बड़ी हैसियत नहीं कि वो अमित शाह या मोदी जी से या नड्डा से ऊपर होके वहां किसी को टिकट दिलवा देते, तो ऐसा कुछ था नहीं।
सही बात।
लेकिन कैलाश विजयवर्गीय को ये आखिरी चांस दिया गया है। कैलाश विजयवर्गीय इस चुनाव को जीते हैं और साथ ही साथ उनसे ये भी अपेक्षा रखी जाती है, क्योंकि वो, अ, बनिया हैं, बनिया बिरादरी से आते हैं, वैश्य बिरादरी से आते हैं, तो उनसे ये भी एक उम्मीद की जाती है कि वो दूसरी सीटों पर भी जो अपर कास्ट के वोट हैं वो बीजेपी की तरफ लाएं, क्योंकि मध्य प्रदेश में अपर कास्ट का भी एक हिस्सा कांग्रेस को वोट करता रहा है, ऐसा नहीं है।
हुँ। प्रभाव डाला। बहुत बड़ा बहुत बड़ा हिस्सा बहुत बड़ा हिस्सा।
और आपने जो ओबीसी वोट के बारे में कहा था, मध्य प्रदेश में ये जो बच्ची थी ये आदिवासी में आदिवासी बच्ची थी ये।
जी।
ये आदिवासियों का बहुत बड़ा रोल होने वाला है मध्य प्रदेश में हर सीट पर। मतलब मुझे मेरे ख्याल में 40 के करीब ऐसी सीटें हैं जो छत्तीसगढ़ साइड की हैं, उसमें आदिवासियों का काफी प्रभाव है, तो बड़ा महत्वपूर्ण रोल इन लोगों का होने जा रहा है उसमें।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लाडली बहना वाला का सबसे ज्यादा फायदा इन्हीं को हुआ है। तो उसका सबसे बड़ा कारण तो अरविंद केजरीवाल की व्यवस्था का यही है कि जितने भी उनके राइट हैंड थे, लेफ्ट हैंड थे, आगे पीछे रहने वाले लोग थे, वो सभी निशाने पर आ गए हैं। और भगवंत मान या राघव चड्ढा के या सौरभ भारद्वाज या आतिशी के दम पर वो वो नहीं कर सकते जो वो संजय सिंह, मनीष सिसोदिया या फिर सत्येंद्र जैन, इन जैसे लोगों के जरिए कर सकते थे।
हम्म।
ये तो दिक्कत होती है। अगर आप हाँ, अगर आप बताइए, अगर अगर मोदी जी की टीम में से अमित शाह को निकाल दिया जाए या योगी आदित्यनाथ को निकाल दिया जाए तो मोदी जी अकेले क्या करेंगे?
अमानतुल्लाह भी घेरे में है सर, आज नहीं तो कल जाने वाले हैं।
परेशान तो होंगे ही।
सही बात। जी।
तो उनके मुकाबले तो बहुत छोटी पार्टी है, इसमें तो बहुत गिने चुने लोग हैं। और देखिए इन लोगों की एक एक और भी चीज इससे एक्सपोज हुई है कि इन लोगों ने पार्टी में लीडरशिप को नहीं अपने बनने दिया है। ये जितने सौरभ भारद्वाज वगैरह हैं, ये सब इनके मुखौटे हैं, राघव चड्ढा वगैरह सब मुखौटे हैं।
हाँ।
जो असली जो लेन देन था, असली जो हिसाब किताब था, वो तीन लोगों तक ही सीमित था।
वो 3-4 आदमी में था।
हाँ, सत्येंद्र जैन इनके क्लर्क थे, बाबू जिसे कहते हैं खजांची, सारे लेन देन का हिसाब वो रखते थे और डील्स जितनी भी करते थे उन पे साइन करने का काम मनीष सिसोदिया, और जितनी भी मीडिएटरशिप जो दलाली का काम है वो सारा संजय सिंह।
हम्म। ठीक। हाँ, हाँ। ठीक है।
अभी जो लास्ट वाला जो गवाह, वो अरोरा, क्या नाम है उसका, अरोरा जो बदला है जिसने सरकारी गवाह बना है जो अभी, उसमें तो उसनी उसी के उसी के उसी के बयान पे तो ये गिरफ्तार हुए, हिरासत में लिए गए संजय सिंह।
हाँ। दिनेश अरोड़ा। हम्म।
और फिलहाल अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी दिल्ली में जो तैयारी कर रही है, मेरी इनके लोगों से जो बात हुई है, एक पत्रकार हैं जो एक चैनल के लिए काम करते हैं और उनसे मेरी बात हुई थी इस बारे में, और वो चैनल के लिए काम करते हैं और वो आम आदमी पार्टी को उस समय से देख रहे हैं जब आम आदमी पार्टी बनी थी, दस साल से वो लगातार इसे कवर कर रहे हैं।
हम्म।
और उनका माना जाता है कि अगर उन्होंने कोई ट्वीट भी किया है तो वो ट्वीट भी केजरीवाल का कराया हुआ है, वो इतने करीबी हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा।
हाँ, उनका भी ये उनका भी ये मानना है कि भाई दहशत का माहौल है पार्टी के भीतर और अरविंद केजरीवाल बहुत परेशान है।
अच्छा।
अब तो किसी भी कार्यक्रम में कभी मुस्कुराहट भी नहीं आती अरविंद केजरीवाल के चेहरे पर, इतने परेशान हैं।
तो अब तैयारी
नहीं, मनीष सिसोदिया को मुझे लगता है कि देखिए वो जो आधार बनाया जा रहा है, हालांकि अब ईडी ने उसमें कहा तो है कि साहब हम मोबाइल रिकवर करना चाहते हैं इनका, क्योंकि जो लास्ट वाला मोबाइल था इनका आईफोन, वो उन्होंने तोड़ दिया।
हम्म, हम्म।
और वो किस दिन तोड़ा?
तोड़ दिया, हाँ।
वो उस दिन तोड़ा जिस दिन एलजी ने इस इसमें दो दो चीजें चल रही हैं शराब घोटाले में, एक ईडी का मामला चल रहा है, एक सीबीआई का।
जी।
ईडी का मामला पहले से था इसमें, जो मनी लॉन्ड्रिंग वाला मामला है, और उसमें जो दूसरा मामला था उसमें सीबीआई की संस्तुति की थी एलजी ने।
हुँ।
तो उस दिन उस, उसी जो इनके ये हैं सॉलिसिटर, एडिशनल सॉलिसिटर जनरल हैं ईडी के एसवी राजू, उन्होंने ईडी की तरफ से अभी लास्ट वाली हियरिंग में ये कहा है, जिसमें फैसला सुरक्षित रखा है सिसोदिया के खिलाफ, सिसोदिया की जमानत पर, उसमें उन्होंने ये कहा है कि साहब इनका जो लास्ट फोन था, जिस दिन एलजी ने संस्तुति की उसी दिन उन्होंने अपना वो फोन तोड़ दिया, उसको हम रिकवरी नहीं कर पा रहे हैं।
हुँ, हुँ। जी। हुँ।
इनका कहना है वो टूट गया था, हमने फेंक दिया। तो हमने कहा कि भाई हमें टूटा हुआ दे दो, कहां पे है? तो वो टूटा हुआ फोन भी आज तक नहीं मिल पाया है। तो उन्होंने कहा है कि हमें जो मनी ट्रेल फिक्स करनी है कि कैसे कैसे पैसा चला, यहां से ये चेक आया, यहां से ये चेक आया, वहां से ऑनलाइन आया, यहां से कैश आया, उसको स्टैब्लिश करने के लिए हमें इनका फोन चाहिए। और इन्होंने पिछले दो तीन सालों में सात आठ के करीब फोन बदले हैं आईफोन, और वो भी महंगे वाले, प्रो वर्जन और बड़े फोन, एक एक डेढ़ डेढ़ लाख वाले।
हुँ। आईफ़ोन।
हालांकि इन लोगों के लिए खैर कोई बड़ी बात नहीं, हम जैसे मिडिल क्लास लोगों के लिए ये चीजें बड़ी हो सकती हैं, लेकिन इन लोगों के लिए तो ये कोई बड़ी बात है।
जी। सर अ
अरविंद केजरीवाल अब क्या करेंगे? मनीष सिसोदिया की मुझे लग रहा है कि इसी आधार पे जमानत होगी, पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है।
जी। हाँ। मुझे भी लग रहा है।
और हाँ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरीके से ये कह दिया कि साहब आप लोगों को फिर पूरी पार्टी को दोषी बनाना चाहिए, क्योंकि मनीष सिसोदिया तो मीडिएटर है, पार्टी के फंड में चंदा गया तो भ्रष्टाचार तो पार्टी ने किया, जो पैसा ले रहे थे ये इन्होंने कहा कि हम पार्टी फंड में ले रहे थे, जो जितने भी चेक्स आए वो पार्टी के फंड में गए, तो उन्होंने कहा कि फिर पूरी पार्टी को दोषी बनाओ। लेकिन इसमें पेंच फंसता है, इसमें पेंच ये फंसता है कि मैंने अपने वीडियो में भी ये बताया है कि अभी तक जो पीएमएलए है, जो कानून है मनी लॉन्ड्रिंग का, वो केवल कंपनीज पर, कॉर्पोरेट्स पर ही लागू होता है।
हुँ। हाँ।
उसको पार्ट एक किसी पार्टी विशेष पर कैसे उसमें फिक्स किया जाएगा?
हम्म।
जैसे कि मैंने कुछ नियम है उसके बाद सेक्शन वन है जो उसमें यह कहा गया है कि कंपनी का जो मतलब है उसका मतलब ये होता है, उसके लिए एक शब्द है कि एसोसिएशन ऑफ इंडिविजुअल्स, ये शब्द इस्तेमाल किया गया है।
हाँ। अच्छा।
हाँ, और सेक्शन 29 ए है जो पीएमएलए का, उसमें यह कहा है कि जो पार्टी है वो भी एसोसिएशन ऑफ एसोसिएशन या body of individual citizen of India.
हुँ, हुँ।
तो ये बताया जा रहा है जो तकनीकी विशेषज्ञ हैं कि ये जो इंडिविजुअल्स है, इस शब्द को पकड़कर शायद पीएमएलए के तहत केस बनाने की कोशिश ईडी कर रही है।
हुँ।
अब वो कितनी बढ़िया तरीके से बना पाएगी, उसे सुप्रीम कोर्ट मानेगा या नहीं, संविधान में उसकी कितनी वैलिडिटी है, ये सब आने वाला समय बताएगा।
अच्छा। अ
मामला पेचीदा है, लेकिन संजय सिंह आसानी से अभी बाहर नहीं आने जा रहे हैं, ये तो तय है।
नहीं।
नहीं, 2024 देखिए, अब इसमें जो चीजें सामने आने लगी है, मैं आज एक अखिलेश यादव का ही बयान पढ़ रहा था, तो अखिलेश यादव ने तो उसमें साफ तौर पर यह कहा है कि भाई जो ये भी मामला चल रहा है, इस इसमें जो स्टेट्स हैं स्टेट्स की पॉलिटिक्स को आप इससे मिक्स मत कीजिए।
हाँ। हुँ।
इसमें लिखा है Akhilesh on seat sharing within India bloc, Congress has to decide if alliance is at state और नेशनल लेवल। ये लखनऊ में, ये आज इंडियन एक्सप्रेस में जो उनका वर्जन है ये छपा हुआ है और उन्होंने कहा है उसमें साफ बयान में कि देखिए कांग्रेस को ये पहले ये डिसाइड कर ले कि वो ये गठबंधन राष्ट्रीय स्तर पर चाहती है या स्टेट लेवल पर।
ठीक।
तो ये मेरे, मुझे लगता है कि अखिलेश यादव ने सही बात कही है।
ठीक।
अगर वो चाहती है कि ये केवल राष्ट्रीय स्तर पर है तो फिर आम आदमी पार्टी भी अपनी लिस्ट जारी करेगी और अखिलेश यादव भी करेंगे, बसपा तो खैर इसका पार्ट है ही नहीं। तो ये ये चीजें तो तय करनी होंगी, लेकिन समस्या तो अब ये आ गई है इंडिया अलायंस के सामने कि उसकी तो कोई मीटिंग करवाने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। कांग्रेस वाले तो इन चार पांच स्टेट के चुनाव में लग गए, इन्होंने तो कह दिया कि भाई हमने तो पिछली मीटिंग हमने ही होस्ट कर दी थी, बंगलोर में इन्होंने करी थी मीटिंग होस्ट, और उधर उन्होंने कर दी थी पिछली बार ठाकरे ने बंबई में, फिर उसके बाद शरद यादव ने अपने घर पे कर दी दिल्ली में, उससे पहले नीतीश कुमार कर चुके हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
अब चौथा बताइए इनमें कौन कर सकता है? ममता बनर्जी मीटिंग होस्ट करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि यहाँ तो उत्तर प्रदेश में तो समाजवादी पार्टी की शर्तों पर होगा, उत्तर प्रदेश में तो यहाँ कुछ बचा नहीं है ना।
तो लेकिन
मैंने तो आपके पिछले पिछले वीडियो में भी कहा था कि ये यूपीए थ्री बना है, इंडिया अलायंस है ही नहीं है, ये तो यूपीए थ्री है।
मिलेगा फिर।
अब इस यूपीए थ्री यूपीए थ्री नाम इन्होंने इसलिए नहीं रखा क्योंकि यूपीए जो है वो दो चुनाव में पिट चुका है।
हम्म।
तो इस बार जो है इन्होंने, हाँ, तो इन्होंने सोचा कि यार हाँ थोड़ा एडवेंचर कर लेते हैं और लोगों को इमोशनली शायद ये अच्छा लगे कि नहीं लगा कि भाई इंडी इंडिया का मतलब जो है भारत है, पूरे देश का अलायंस है ये।
हाँ, तो बोला चलो कुछ नया रख लेते हैं, एडवेंचर कर लेते हैं।
ये एक भ्रामक स्थिति पैदा करने की जो चाल है वो है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। लोग जानते हैं, समझते हैं, कुछ नहीं होने वाला है, नाम कुछ भी रख ले, इसका नाम विजेता रख दें, ऑपरेशन विजय रख दें, कुछ भी रख दें, होने वाला कुछ है नहीं है।
हम्म। <laughs>
हाँ, जो लोग घूम रहे हैं अजीत अंजुम जैसे लोग हैं, मैं हमेशा कहता रहा हूं कि ये कोई ओपिनियन मेकर नहीं है, इन्हें देख के कोई अपनी ओपिनियन नहीं बनाता है।
हम्म।
इनके लोग वीडियो देखते हैं, खासतौर से वो लोग देखते हैं इनके वीडियो जिन्हें मोदी के खिलाफ सुनना है, भाजपा के खिलाफ सुनना है, तो वो सब चीजें हैं।
आइए
ये मतदाता इससे प्रभावित नहीं होता, ये ओपिनियन मेकर नहीं है। अगर ऐसा होता तो रवीश कुमार ने कभी का चुनाव मोदी जी को हरवा दिया होता 2019 में। तो ये हाँ <laughs> तो ये ये कुछ हाँ ये कुछ नहीं, ये कुछ नहीं होता।
<laughs> आप मुझे ट्रोल कर रहे हैं किसको?
रवीश रवीश कुमार देखो ना, रवीश कुमार कुछ का कुछ वीडियो बनाने लगे हैं कि वो जूते जूते का साइज आप परफेक्ट कैसे जाने, टांग पे प्लास्टर कैसे चढ़ाया जाता है, उसकी इस इस तरह के वीडियो बना रहे हैं। किसी लाइब्रेरी में घुस गए, कभी गटर में घुस गए, वो भी गाजा पे चले गए हैं, वो मोदी को भूल गए हैं, वो गाजा और फलस्तीन इजराइल पे चले गए हैं।
वो समझदार है मुझे लगता है। नहीं।
तो ये लोग जान गए हैं कि इसमें कुछ रखा नहीं है, दम नहीं रखा है इसमें। मैंने मैं अक्सर देखता हूँ इसमें इस मामलों में फिर भी जो अपने सत्य हिंदी वाले आशुतोष जी हैं, वो कई बार सच्चाई बयान कर देते हैं कि मुझे बात में भी कह देते हैं, वो कई बार कह देते हैं कि मुझे लगता है कि मोदी का जो विकल्प है विपक्षी दल ढूंढ नहीं पा रहे हैं, मुश्किल है इनके लोगों के लिए जिस तरह के हालात हैं।
हम्म। हाँ।
लेकिन यह है कि अजीत अंजुम जैसे लोग, रवीश जैसे लोग जो है ये खुंदक खाए हुए हैं मोदी से, इन्हें लगता है कि साहब रवीश को तो यही लगता है कि अडानी, अडानी के लिए रवीश कुमार से इंपॉर्टेंट आदमी कोई है ही नहीं।
तो रवीश ने तो खैर पॉलिटिक्स ही चेंज कर दिया आजकल तो।
उन्होंने एनडीटीवी खरीद लिया केवल रवीश कुमार की वजह से, वो अपनी ही दुनिया में जी रहे हैं। वो मित्रा वाले मामले में जो एथिक्स कमेटी है उसने एविडेंस मांग लिए हैं, जो उनके पूर्व लिव इन पार्टनर रहे हैं, ये जो वकील साहब हैं जिन्होंने ये मामला खोला है, ये महुआ के लिव इन पार्टनर रहे हैं और उन्होंने, हाँ, तो उन्होंने शादी नहीं की, काफी समय तक वो साथ रहते थे, बाद में इनमें झगड़ा हो गया पिछले छह हाँ, इनमें सब चलता है।
हम्म। हम्म। हम्म हाँ हाँ। हाँ चलता है, नहीं वामपंथियों में चलता है, कोई दिक्कत।
तो इन इन लोगों का जो है आपस में चल रहा था मामला, चिट्ठी पत्री का, एक दूसरे के खिलाफ कंप्लेंट करना, तूने मेरा कुत्ता चुरा लिया। देखो इन लोगों की कितनी बड़ी बड़ी समस्याएं हैं, कुत्ता चुरा लिया, तुमने मुझे वल्गर मैसेज भेज दिया, मुझे व्हाट्सएप पे गाली लिख दी, इस तरह के मुकदमे थे इनके, जो अभी महुआ ने कुछ समय पहले ही वापस मिले लिए हैं।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो महुआ मित्रा के खिलाफ एक तो ये वकील साहब हैं जो इनसे, और निशिकांत दुबे, इनसे 20 तारीख को जो रूम नंबर वन है वहां पार्लियामेंट एनेक्सी में, जहां पर एथिक्स कमेटी का ऑफिस बना हुआ है, वहां पर इनसे सबूत जमा करवाने के लिए कहा है।
हम्म।
और फिर 26 तारीख की डेट लग गई है इसमें, 26 अक्टूबर को सबके मौखिक बयान होंगे, शायद महुआ को भी बुलाया जाएगा, इन तीनों को भी बुलाया जाएगा।
ठीक है।
और उसमें बताऊं कि उसके एथिक्स कमेटी के जो अध्यक्ष हैं ये विनोद सोनकर हैं, ये अपने उत्तर प्रदेश से इधर कहीं पूर्वांचल के कहाँ के सांसद हैं, मैं इनकी एग्जैक्टली वो लोकसभा सीट भूल रहा हूं, वो उसके अध्यक्ष हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो इसमें तो बहुत तेजी से, बहुत तेजी से एक्शन होने जा रहा है। और इस मामले में ये भी स्टैब्लिश होने जा रहा है कि अगर महुआ मित्रा के बारे में ये बातें सही पाई गई, और देखिए इसमें राजीव चंद्रशेखर का बीच में आना आईटी मिनिस्टर का, ये साफ दर्शा रहा है कि बीजेपी में प्लानिंग इसे लेकर बन चुकी है कि किस वो जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो कहां बैठकर कंप्यूटर पे टाइप किए गए थे उसका।
हम्म। हाँ। ये आईपी एड्रेस से तो ट्रैक हो जाएगा ना, ये तो आईपी एड्रेस से ट्रैक हो जाना है।
हाँ हाँ, तो वो मुझे लगता है कि ऑलरेडी ट्रैक किया जा चुका है। मेरा मानना है कि जिस तरीके से वो स्क्रीनशॉट और वो सब शेयर किए राजीव चंद्रशेखर ने, मुझे लगता है कि ऑलरेडी ट्रैक किया जा चुका है।
हम्म।
और जैसे ही ये ये एविडेंस इनके पास पहुंचेंगे, निशिकांत दुबे के माध्यम से पहुंचे, कैसे भी पहुंचे, जैसे ही पहुंचेंगे, दोनों चीजें वेरीफाई हो जाएंगी, ये पता लग जाएगा कि वो हीरानंदानी के ऑफिस से टाइप करवाए गए थे या अपना लॉगिन जो है महुआ ने किसी और के कंप्यूटर पे खोला था। तो इसमें इनकी सदस्यता जाएगी, इन पे चुनाव लड़ने पे भी बैन लगेगा।
लेकिन फिर इसका इंपैक्ट होगा। हम्म।
और सबसे बड़ी बात बताऊं, ममता बनर्जी ने एक बयान नहीं दिया है, ममता बनर्जी चुप है महुआ मित्रा के मामले में।
नहीं नहीं जी। लेकिन
महुआ महुआ मित्रा ने एक डिफेमेशन का वो केस किया है।
जी।
केस क्या किया है कि एक याचिका डाली है दिल्ली हाई कोर्ट में कल।
जी। जी।
उसमें ये कहा है उसने, महुआ मित्रा ने, कि पंद्रह के करीब मीडिया हाउस,
हम्म।
हाँ।
और एक्स यानी कि ट्विटर और यूट्यूब, गूगल, इन सबको आदेश दिया जाए कि मेरे खिलाफ जितने भी निशिकांत दुबे के कहने पर ये वीडियोस बने हैं, खबरें छपी हैं, सबको टेक डाउन किया जाए, डिलीट करवाया जाए, वहाँ से रिमूव कराया जाए।
हाँ। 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 वीडियोज़ हैं।
इवन ट्विटर पर जो मुझे लेकर ट्वीट्स चल रहे हैं, रीट्वीट्स चल रहे हैं और उन ट्वीट्स के नीचे जो कमेंट्स हैं, पूरा थ्रेड बना हुआ है, <laughs> उनको भी डिलीट करवाया जाए। आप समझ रहे हो? देखिए मतलब आयरनी देखिए, इस देश में मतलब दुर्भाग्य की बात देखिए कि इस देश के प्रधानमंत्री को आप पार्लियामेंट के बीच में खड़े होकर गाली देते हैं LIVE टीवी चैनल पर, और आपके खिलाफ आपके खिलाफ अगर किसी ने आरोप लगा दिए हैं तो आप उनको आरोपों को सही या गलत साबित होने से पहले ही हटवा देना चाहती हैं।
हाँ। LIVE टीवी चैनल। हुँ।
उन्होंने ये भी कहा है कि निशिकांत दुबे तीन हिंदी के अखबार, तीन अंग्रेजी के अखबार और तीन बंगाली के अखबारों में माफीनामा छपवाएँ, वरना दो करोड़ रुपए दें मुझे मानहानि।
हाँ, फ़ासिज़्म। हाँ। हाँ।
तो दो करोड़ रुपए तो हीरानंदानी ने दिए ही हैं ऑलरेडी। दो करोड़ का आंकड़ा इनका बड़ा सेट है। लेकिन देखिए ये दिग्विजय वाला और ये मुद्दा तो हमारा थोड़ा सा बात हमें इस पे भी करनी थी।
मेरे हिसाब से जो हमारे आंकड़े जी।
कमलनाथ और दिग्विजय मामला जो है इसमें काफी कुछ चीजें एक्सपोज हुई है। और आपको बताऊँ, ये कमलनाथ और दिग्विजय का झगड़ा 2018 के चुनाव से पहले भी हुआ था टिकटों को लेकर।
हाँ।
उस समय भी ये खबरें खूब आई थी।
हुँ।
और कमलनाथ जो है वो इतने बड़े बॉर्डर में है कि उन्हें ये नहीं पता कि हर आदमी के पास आज मोबाइल है, वो कहीं कुछ भी बोल देते हैं।
हुँ।
दिग्विजय सिंह इस मामले में होशियार हैं, उन्हें अमृता राय ने बहुत सिखा रखा है। वो नहीं बोलते हैं, वो पब्लिक में नहीं बोलते हैं।
हाँ, क कपड़ा फाड़ो, अब नहीं बोल रहे हैं, पहले बोलते थे, अब नहीं बोलते।
हाँ, वो तो पता नहीं, पता नहीं उनकी तस्वीरें वस्वीरें भी कैसे लीक हो गई थी, वो कैसे लैपटॉप वैपटॉप हैक हो गया था। लेकिन कमलनाथ को बिल्कुल अकल नहीं है, वो कहीं कुछ भी बोल देते हैं और फिर पकड़े जाते हैं।
हुँ।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।